Hello students, आज हम लोग पढ़ेंगे class tenth science lesson one evolution के एक्सरसाइज क्वेश्चंस। हमने ये पूरा लेसन अच्छे से कंप्लीट किया है। पूरे लेसन का एक्सप्लेनेशन वीडियो जो है वो चैनल में आपको मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से जा कर के इस पूरे लेसन का एक्सप्लेनेशन आराम से पढ़ सकते हैं और पूरा लेसन समझ सकते हैं। पूरा एक्सप्लेनेशन कंप्लीट होने के बाद ये वीडियो आ रहा है जिसमें हम लोग इसके एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर्स को डील करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे स्टार्टिंग में आपके क्वेश्चंस जो हैं वो चूज़ द करेक्ट आंसर वाले हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया है वो क्या है, name the process which modern breed of dog pet dog was acquired, यानी कि वो प्रोसेस बताना है जिससे हम लोग आज के आज के टाइम पे जो मॉडर्न ब्रीड है पेट डॉग का वो जो बना है वो जिस प्रोसेस से बना है। तो हमने जब लेसन पढ़ा था तो वहाँ पे पता चला था ना कि आज के टाइम पे जो भी न्यू स्पीशीज़ जो भी डेवलप होकर के आते हैं वो सारे कैसे बनते हैं, वो सारे बनते हैं प्री एग्जिस्टिंग स्पीशीज़ थे। तो ये जो प्रोसेस है वो क्या है, नेचुरल सिलेक्शन। नेक्स्ट आते हैं, four limb of dog and sheep are for walking, whale for swimming and that of bird for flying, all these are example of, यानी कि फोर लिम्स जो है डॉग और शीप के वो चलने के लिए यूज़ होते हैं, वेल के स्विमिंग के लिए यूज़ होते हैं और बैट के फ्लाइंग के लिए यूज़ होते हैं। तो ये सारे क्या है, उनके फोर लिम्स हैं, लेकिन यानी कि सब सेम ओरिजिन से हैं, लेकिन क्या है सबका फंक्शन डिफरेंट डिफरेंट है। तो ऐसे जिनका ओरिजिन सेम हो और फंक्शन डिफरेंट हो उनको क्या बोलते हैं, होमोलोगस। तो ये सारे होमोलोगस के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are analogous structures, इनमें से कौन से एनालोगस स्ट्रक्चर्स हैं। तो पहला दिया है wings of bat and butterfly, gills of prawn and fish, thorns of bougainvillea and tendril of bottle gourd, wings of bat and legs of horse. तो ये सारे में से कौन से एनालोगस स्ट्रक्चर्स हैं। अब हमने पढ़ा था लेसन में कि एनालोगस स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, जिनका कि काम तो सेम ही है लेकिन उनका ओरिजिन डिफरेंट है। होमोलोगस में जिनका ओरिजिन सेम था लेकिन स्ट्रक्चर्स एंड फंक्शंस डिफरेंट थे, और एनालोगस में जिसका ओरिजिन ही डिफरेंट है लेकिन स्ट्रक्चर फंक्शन सेम है। तो उसका आंसर हो जाएगा wings of bat and butterfly. Bat और बटरफ्लाई के जो विंग्स हैं उनका फंक्शन सेम होता है, उड़ने के लिए काम आते हैं, लेकिन इनका ओरिजिन क्या है, अलग अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, while proposing his theory Darwin Darwin was influenced by, यानी कि अपना थ्योरी देते वक्त डार्विन किस चीज़ से इन्फ्लुएंस हुए थे। तो डार्विन जो है वो मैक्सिमम जो इन्फ्लुएंस हुए थे वो थे the observation of his voyage, जो उन्होंने ट्रैवल किया था उससे वो सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे और उसी के अकॉर्डिंग वो अपनी थ्योरी दिए थे। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स। तो फिल इन द ब्लैंक्स में आपका क्वेश्चन आता है कि a group of organism which can be interbreed sexually producing viable offsprings, उनको क्या बोलते हैं, स्पीशीज़ बोलते हैं। नेक्स्ट है difference among beak of finches show the फिंचेस के बीक में जो डिफरेंस आया था उससे क्या पता चल रहा था कि उनमें evolution हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा evolution. And some bacteria can grow in medium containing streptomycin bacteria, यानी कि कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो एंटीबायोटिक के प्रेजेंस में भी ग्रो हो जाते हैं, उसके पीछे का रीज़न क्या था? वेरिएशन। ये सारा कुछ हमने लेसन में पढ़ा है ना, अगर आप लेसन का एक्सप्लेनेशन वीडियो देखोगे तो ये सारा आंसर आप खुद ही अटेम्प्ट, ये सारे क्वेश्चंस के जो आंसर्स होंगे वो सब आप खुद ही अटेम्प्ट कर पा रहे होंगे। अब थर्ड क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है ये क्वेश्चन, एक पैराग्राफ दिया हुआ है और इसी पैराग्राफ को स्टडी करके आपको आगे के क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो पैराग्राफ क्या लिखा है, there are different types of bacteria growing in our intestine, यानी कि हमारे इंटेस्टाइन में बहुत सारे टाइप के बैक्टीरिया जो हैं वो ग्रो होते रहते हैं। They are capable of reproducing mainly asexually, वो सारे जो हैं वो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस होते रहते हैं। एसेक्सुअली मतलब without the involvement of sex cells. And very fast about once every twenty minutes, यानी कि बहुत ही फास्ट रिप्रोड्यूस होते हैं, हर ट्वेंटी मिनट में वो रिप्रोड्यूस हो जाते हैं। तो during reproduction variations emerge and some of these variations are heritable, यानी कि रिप्रोडक्शन के दौरान वेरिएशंस देखने के लिए मिलते हैं एंड इनमें से बहुत सारे वेरिएशन कैसे होते हैं, हेरिटेबल होते हैं। That is they pass from one generation to next generation, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में वो पास हो रहे हैं, इन्हीं को हम लोग हेरिटेबल बोल रहे हैं। तो due to this we find variation in population of bacteria growing in our intestine, और इसके वजह से हम लोग के इंटेस्टाइन में जो बैक्टीरियाज ग्रो हो रहे हैं उनके पॉपुलेशन में हम लोग को वेरिएशन देखने के लिए मिलता है। This is how they evolve very fast, और इस और इस तरीके से वो लोग क्या हो रहे हैं, बहुत फास्ट इवॉल्व होते जा रहे हैं ना, उनमें evolution देखने के लिए मिल रहा है। तो we often consume antibiotics that kill most of these bacteria but some always remain on which antibiotics have no effect. तो ऐसा होता है कि हम लोग कभी-कभी एंटीबायोटिक्स लेते हैं और ये एंटीबायोटिक्स क्या करते हैं, इन बैक्टीरियाज को किल कर देते हैं, लेकिन तब भी कुछ बैक्टीरिया है जो कि सर्वाइव कर जाते हैं, उनके ऊपर कोई इफेक्ट होता ही नहीं है। This is simply because of the variation present among the bacteria. और ये क्यों हो रहा है, इसका मेन रीज़न है वेरिएशन, यानी कुछ बैक्टीरिया एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट है और कुछ बैक्टीरिया जो है उन वो एंटीबायोटिक से डेड हो जा रहे हैं। तो bacterial types on which antibiotics have no effect are called antibiotic resistant. जिनके ऊपर एंटीबायोटिक्स का कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है ऐसे बैक्टीरिया को हम लोग एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बैक्टीरिया बोल रहे हैं। अब इसके बेसिस पे, इन सारे इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे आपको इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है justify that natural selection is responsible for evolution among bacterial population, यानी कि बैक्टीरियल पॉपुलेशन के बीच में जो भी सारा evolution आया है उन सब में नेचुरल सिलेक्शन का एक बहुत बड़ा रोल रहा है। तो ये आप कैसे एक्सप्लेन करोगे? Yes of course natural selection का रोल तो है, लेकिन अब कैसे है? तो पहली चीज़ कि नेचुरल सिलेक्शन होता क्या है? तो नेचुरल सिलेक्शन का मतलब होता है कि किसी भी स्पीशीज़ के क्वालिटी में ऐसे सारे चेंजेस आना जिसके वजह से वो सर्वाइव कर पाए और रिप्रोड्यूस कर पाए और एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक वो कंटिन्यू रहे, इसको हम लोग बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन।
अब इसका एग्जाम्पल आपको जस्टिफाई करना है ना यहाँ के बैक्टीरियल पॉपुलेशन के एग्जाम्पल से, तो कैसे लिखेंगे हम लोग कि natural selection means those qualities that help a species to survive and reproduce which continues from generation to generation. अब antibiotics can easily stop the growth of bacteria without resistance, यानी कि वो बैक्टीरिया जिनमें रेजिस्टेंस नहीं था वो सारे का ग्रोथ एंटीबायोटिक से बहुत आसानी से रुक जाएगा। But after some time antibiotics have no effect on bacteria. कुछ टाइम के बाद क्या होता है, एंटीबायोटिक्स का कोई भी इफेक्ट नहीं होता है बैक्टीरिया के ऊपर। In such an environment only bacteria that have acquired resistance are able to grow. और ऐसे इन्वायरमेंट में सिर्फ वो बैक्टीरिया जो कि इस नेचर में, इस वो बैक्टीरिया जो कि उस एंटीबायोटिक को रेजिस्ट कर पा रहे हैं वही क्या होंगे, ग्रो होंगे। This process that natural selection is responsible, this shows, ये बताता है कि natural selection is responsible for evolution among bacterial population, क्योंकि यहाँ पे बाहर से तो कोई फैक्टर काम किया ही नहीं, नेचुरली वो एक दूसरे अपने आप को अडेप्ट कर लिए। तो ये हो गया आपका फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट है during which process does variation arise in bacteria, यानी कि बैक्टीरिया में वेरिएशन कौन से प्रोसेस के दौरान आया, तो ये कब आया, evolution के दौरान आया ना, तो आंसर क्या हो जाएगा, variation arise in bacteria during the process of evolution. Next आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the role of variation in the process of evolution, यानी कि evolution में वेरिएशन का क्या रोल है। एग्जाम्पल हम लोग को यूज़ करना है बैक्टीरियल पॉपुलेशन का जो अभी दिया हुआ है, ठीक, ऊपर जो दिया था पूरा का पूरा एक पैराग्राफ, उसके बेसिस पे हम लोग को एक्सप्लेन करना है। तो evolution का क्या रोल है, तो देखो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना उनमें वेरिएशन देखने के लिए मिलते हैं जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसमिट होते रहते हैं। कैसे, अपने ऑफस्प्रिंग्स के थ्रू ना, पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में जाएंगे और न्यू स्पीशीज़ बनेंगे। तो ये जो बेनिफिशियल, ये जो वेरिएशन है वो उनके सर्वाइवल के लिए बेनिफिशियल होता है। तो उसकी वजह से क्या होगा कि ऐसे स्पीशीज़ का पॉपुलेशन इंक्रीज़ होते जाएगा और चेंज होता जाएगा। एग्जाम्पल हम लोग लेंगे एंटीबायोटिक्स का जो भी ऊपर दिया था, तो कैसे लिखोगे answer, in living organism, in all living organism variations are transmitted from one generation to next, so gradually the offspring generation becomes different from the parent generation and take form of new species. This variation is beneficial for their survival. As a result, population of such species keeps increasing and changing, due to which evolution of organism continues. For example, the antibiotic resistant bacteria were able to survive for a longer duration. Next देखते हैं, evolution can be slow और very fast. Evolution slow भी हो सकता है और बहुत फास्ट भी हो सकता है। तो इसका एग्जाम्पल आपको देना है दोनों का, स्लो का भी और फास्ट का भी। स्लो प्रोसेस evolution कहाँ देखने को मिल रहा है, ह्यूमन रेस में। एंसेस्टर्स जो थे हमारे एप लाइक स्ट्रक्चर्स थे ना, तो एप लाइक एंसेस्टर्स से ह्यूमन का डेवलपमेंट, ये क्या है, स्लो प्रोसेस है। और वहीं फास्ट प्रोसेस, अभी ये जो अभी पैराग्राफ पढ़े वही development of antibiotic resistant organisms.
नेक्स्ट आते हैं, does a better adapted population of bacteria become antibiotic resistant, give a reason for your answer. तो क्या ऐसा हुआ था कि वो बैक्टीरिया जो बेटर अडाप्ट कर ले रहे थे वही एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बने? अगर हाँ तो कैसे? तो हाँ ऑब्वियसली ना, जो अडाप्ट कर पा रहे हैं वही तो चेंज, उन्हीं के कैरेक्टर्स में तो चेंजेस आएंगे ना। वो बैक्टीरिया जो अडाप्ट कर ही नहीं पाए वो तो कब के डेड हो गए, जो अडाप्ट किए उन्हीं में तो वेरिएशन आया, वही तो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बने। तो yes, many bacteria adapt themselves to the environment to survive, due to which antibiotics have no effect on such bacteria, due to which such bacteria become resistant to antibiotics. Next आते हैं, write two difference between natural and artificial selection. अब आपके पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस जो थे वो सारे ख़त्म हो गए। अब फोर्थ क्वेश्चन है कि नेचुरल और आर्टिफिशियल सिलेक्शन के बीच में आपको टू डिफरेंस लिखने हैं। तो फर्स्ट थिंग, नेचुरल सिलेक्शन जो है वो सारे पॉपुलेशन में देखने के लिए मिलता है सब में, ठीक है। लेकिन आर्टिफिशियल सिलेक्शन जो है वो कहाँ होगा? सिलेक्टेड स्पीशीज़ में। आर्टिफिशियल सिलेक्शन सिलेक्टेड स्पीशीज़ में, क्योंकि वो तो आर्टिफिशियल सिलेक्शन कैसे होता है, जो ह्यूमन खुद करा रहे हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, तो वो अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग स्पीशीज़ सिलेक्ट करते हैं। और नेचुरल सिलेक्शन तो नेचर से सिलेक्ट करती है, तो वो सारे ही पॉपुलेशन में होता है। नेक्स्ट डिफरेंस आ जाएगा कि जो आर्टिफिशियल सिलेक्शन है उससे कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं आता है, लेकिन नेचुरल सिलेक्शन से बहुत बड़ा चेंज आता है। तो ये आंसर आपके सामने है, आप इसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन में, what do we know, what do we come to know from the theory of evolution proposed by Darwin and Wallace. यानी कि डार्विन और वैलेस जो theory of evolution दिए थे उससे हमको क्या-क्या पता चला। ये लेसन में हमने बहुत डिटेल में पढ़ा है ना, तो अगर आप चाहो तो अपने ओन वर्ड्स में भी आंसर फ्रेम कर सकते हो। तो जो theory of evolution है वो डार्विन और वैलेस प्रोपाउंड किए थे, एंड ये जो थ्योरी है वो हम लोग को evolution of species and origin दोनों के बारे में ही बहुत ग्रेट इन्फॉर्मेशन देता है। फॉर एग्जाम्पल, क्या क्या उनके ऑब्जर्वेशन से हम लोग को मिला। Nature destroy organism which are unable to adapt to the environment, यानी कि वो सारे ऑर्गेनिज्म जो इन्वायरमेंट के हिसाब से खुद को अडाप्ट नहीं कर पाते हैं, नेचर क्या करता है, उनको डिस्ट्रॉय कर देता है। And only well adapted organisms adapt and produce new organisms. Next point है, नेचर में जो न्यू स्पीशीज़ है वो आते रहते हैं, और कैसे आते हैं, तो प्रीवियसली जो स्पीशीज़ प्रेजेंट है उनसे, ठीक है। तो in nature new species keep arising from previous species through natural selection. Next question है कि डाइवर्सिटी और वेरिएशन जो है वो हर लिविंग ऑर्गेनिजम्स में देखने के लिए मिलता है, जिसके वजह से उनके पॉपुलेशन में ग्रोथ होता है, चेंजेस आते हैं और स्पीशीज़ जो है उनमें evolution देखने के लिए मिलता है। तो diversity and variation are found in all living organisms, due to which growth and change in population of species lead to evolution of organism. Next उन्होंने और क्या ऑब्जर्व किया था कि the variation in species are transmitted from one generation to next, यानी कि जो भी वेरिएशन देखने के लिए मिल रहा है स्पीशीज़ में वो क्या होता है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक ट्रांसफ़र होता रहता है। Due to which gradual gradually the child generation become different from the parent generation. अब क्योंकि वेरिएशन आता जा रहा है तो क्या होगा धीरे धीरे कि पेरेंट जनरेशन से चाइल्ड जनरेशन के बीच में डिफरेंसेस देखने के लिए मिलते हैं।
सिक्स क्वेश्चन है what are the main points of theory of evolution of organism, यानी कि डार्विन जो theory of evolution दिए थे उसके मेन पॉइंट्स क्या क्या हैं। अब मैंने यहाँ पे ना पॉइंट्स बहुत शॉर्ट शॉर्ट में लिखे हैं, बुक के अकॉर्डिंग पॉइंट जो है वो बहुत लेंदी लेंदी दिया हुआ है। अगर आपको लेंदी लिखना है तो आप लेंदी भी लिख सकते हो। शॉर्ट पॉइंट्स का ये होता है कि आप इनको आसानी से याद कर सकते हो और याद करने के बाद में आप उसको ओन वर्ड्स में आराम से इलेबोरेट करके लेंदी भी बना सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट क्या आ रहा है, lot of diversity and variation is found in all the living organisms. First चीज़ तो ये आ गया क्या कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने के लिए मिलता है, बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखने के लिए मिलता है, ठीक है। Various organisms have originated from similar organisms, यानी कि जो भी ऑर्गेनिजम्स न्यू न्यू बन के आ रहे हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, तो एक जैसे ही ऑर्गेनिजम्स हैं उन्हीं के ही तो थोड़े थोड़े मॉडिफिकेशन से आ रहे हैं। नेक्स्ट क्या पता चला, the origin of species in the world does not occur suddenly but from already existing species, यानी कि अर्थ में जो भी न्यू न्यू स्पीशीज़ है जो ओरिजिनेट हो रहे हैं वो अचानक से अपने आप नहीं हो रहे हैं, ठीक है। पहले से जो स्पीशीज़ हैं उन्हीं में ही चेंजेस आता है और नया स्पीशी बनता है। नेक्स्ट पॉइंट है there are variations in the organism found in population of any place, only some of these variation are pass from one generation to next, यानी कि किसी भी जगह पे जो भी ऑर्गेनिज्म रहते हैं सेम टाइप के ऑर्गेनिज्म में भी बहुत सारे वेरिएशंस देखने के लिए मिलते हैं एंड इसमें से कुछ ही वेरिएशंस हैं जो कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक ट्रांसफ़र होते रहते हैं। फिफ्थ पॉइंट है every organism has some special variation to maintain its existence, यानी कि हर ऑर्गेनिज्म को अपना एग्जिस्टेंस इस नेचर में मेंटेन करके रखने के लिए कुछ स्पेशल वेरिएशंस प्रेजेंट रहते हैं जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, adaptation. Beneficial variation hold a special place in different animals, यानी कि कुछ वेरिएशंस ऐसे हैं ना जो उनके सर्वाइवल के लिए बेनिफिशियल हैं, तो वो अलग अलग एनिमल्स का अपना अलग अलग होता है। And if variation were not found then all living beings would appear similar, और अगर वेरिएशंस नहीं देखने के लिए मिलते तो क्या होता कि इस नेचर में जितने भी लिविंग बींग्स हैं वो सारे के सारे एक जैसे ही तो दिखते हैं ना, क्योंकि सबके कॉमन एंसेस्टर हैं। सेवेंथ क्वेश्चन है what is the role of selection and adaptation in the process of evolution, यानी कि evolution में सिलेक्शन और अडाप्टेशन का क्या रोल है। तो हम लोग पूरे लेसन में बार बार पढ़ के आए हैं कि सिलेक्शन और अडाप्टेशन जो है वो मेन प्रोसेस है जिसके वजह से क्या होता है कि जो क्रिएचर्स होते हैं और जो वर्ल्ड है वो भी खुद में ही वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है और ये क्रिएचर्स जो है वो वर्ल्ड में सर्वाइव कर पा रहे हैं। और जस्ट वैसे ही जो नेचर है ना वो डिस्ट्रॉय करते जाता है वो सारे ऑर्गेनिजम्स को जो कि खुद को इन्वायरमेंट के हिसाब से अडाप्ट नहीं कर पाते हैं, और ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो हैं जो वेल अडाप्ट कर लेते हैं वो क्या होते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं और न्यू ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस करते जाते हैं। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल देखते हैं, पहले इस पूरे को आप यहाँ से मतलब आराम से लिख लेना ना पूरे आंसर को कि selection and adaptation are the main process by which all the creatures as we see is in this changing world are able to survive. Just as new just as nature destroy those organism which are unable to adapt to the environment, only those organism which are well adapted further adapt and produce new organisms. Example क्या क्या है, D D T resistant D D T जो है वो एक टाइप का इंसेक्टिसाइड है जो कहाँ काम आता है, मॉस्किटो को मारने के लिए। तो पहले जो है मॉस्किटोज़ जो होते थे ना वो डीडीटी से मर जाते थे, लेकिन आज के मॉस्किटोज़ डीडी की डीडीटी का कोई अफेक्ट ही नहीं होता है उन लोग के ऊपर। तो क्या हुआ है कि ये रेजिस्टेंट मॉस्किटोज़ है ना, डीडीटी इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंट मॉस्किटोज़, ये क्या है तो अडाप्ट कर लिए ना खुद को, तो क्या हुआ, सर्वाइव कर पाए, तो एग्जाम्पल हुआ ये। नेक्स्ट है adaptation due to food habit in claws and beaks of birds. पूरे लेसन में हमने फिंचेस के different different types of beaks देखे हैं, वो किस लिए है, ताकि वो लोग सर्वाइव कर पाए। जिस जगह पे जैसा फूड अवेलेबल है उस जगह पे वैसे ही बीक्स वाले बर्ड्स जो हैं वो प्रेजेंट रहती हैं। तो ये सारा एडाप्टेशन का ही एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आते हैं, एक फिगर दिया हुआ है यहाँ पे और इस फिगर को देखकर आपको बताना है कि ये होमोलोगस स्ट्रक्चर को बता रहा है या फिर एनालोगस स्ट्रक्चर को बता रहा है, और उसके बाद आपको इस आंसर को जस्टिफाई भी करना है। देखो ये क्या था, लीफ, लीफ से बना है leaf of pitcher plant, tendril of pea, bract of bougainvillea and spines of cactus. ये जो स्पाइंस है कैक्टस के वो भी क्या है, लीफ ही है। जो बोगनविलिया में ब्रैक्ट्स देखने के लिए मिल रहा है वो क्या है, लीफ ही है। टेंड्रिल जो होते हैं पी के वो क्या थे, लीफ थे, लीफ से वो टेंड्रिल टेंड्रिल में ट्रांसफॉर्म हुआ है। और वैसे ही लीफ ऑफ पिक्चर प्लांट वो तो लीफ ही है, पहले ही दिया हुआ है, ठीक। यानी कि क्या है, इन सब का ओरिजिन क्या है, लीफ। और सब अब क्या हो गए हैं स्ट्रक्चरली, सब में स्ट्रक्चर तो अलग अलग है सबका, और स्ट्रक्चर अलग है क्योंकि सबका फंक्शन भी अलग है। तो क्या हुआ कि इन लोग का ओरिजिन सेम था लेकिन स्ट्रक्चर और फंक्शन अलग अलग हो गया। तो ऐसे कैरेक्टर्स को या ऐसे स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, होमोलोगस स्ट्रक्चर्स। तो आंसर क्या हो जाएगा, from from the figure we can say that it represents homologous structures, क्योंकि जो लीफ है ना, leaf exhibit a variety of shape and functions, yet all are homologous structure because leaf are derived from a common ancestral form. ये सारे के सारे के एंसेस्टर क्या है, कॉमन है, बस उसका फंक्शन जो है वो चेंज हो गया है, स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो गया है, ठीक है, इसलिए वो क्या हो गया, एनालोगस। अब नेक्स्ट आता है नाइन्थ क्वेश्चन, जहाँ पे ये एक फिगर दिया हुआ है और इस फिगर को ऑब्जर्व करके आपको फॉलोइंग क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। तो पहले फिगर आप देख लो, यहाँ पे एक मैमल था जो कॉमन एंसेस्टर, जैसे आप यहाँ पे बोल सकते हो, मैमल से कैसे कैसे इवॉल्व होते गए हैं दूसरी चीज़ें, उनका ये फिगर बना हुआ है, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आपको क्या आंसर देना है कि observe the branch tree evolution given in the figure and find out the closest relative of human. इस पूरे फिगर को देख करके आपको ह्यूमन बींग्स का सबसे क्लोजेस्ट रिलेटिव कौन दिख रहा है। तो ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ह्यूमन, और ह्यूमन को यहाँ दिख रहा होगा कि यहाँ ये दो पार्ट में ऐसे ब्रेक हुआ था, तो ह्यूमन का सबसे क्लोजेस्ट जो रिलेशन दिख रहा है वो दिख रहा है चिंपैंजीज के साथ। So the closest relative of human is chimpanzee according to this figure. Next, write the name of two organism by observing the figure that show maximum similarity. Also write the name of two organism that show maximum differences. दो ऑर्गेनिज्म जिसमें मैक्सिमम सिमिलैरिटी है और दो जिनमें मैक्सिमम डिफरेंसेस है। तो इस फिगर में दिख रहा है मैक्सिमम सिमिलैरिटी, तो ह्यूमन और चिंपैंजी के बीच में आप लिख सकते हो, या फिर माउस और रैट लिख सकते हो, या फिर हॉर्स और डॉग लिख सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो मैक्सिमम सिमिलैरिटी जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है ह्यूमन और चिंपैंजी का मैक्सिमम हो गया, ह्यूमन एंड चिंपैंजी। और उसके बाद में minimum maximum differences, difference maximum किस में दिख रहा है, तो डिफरेंस आप देख सकते हो यहाँ पे काऊ यहाँ और प्लेटिपस दो यहाँ आया था ना, यहाँ से दो में वो डिवाइड हुआ था, तो काऊ और प्लेटिपस में मैक्सिमम डिफरेंस है यहाँ पे। उसके बाद तो फिर सब सारे थोड़े थोड़े क्लोज हो जा रहे हैं, तो मैक्सिमम डिफरेंस काऊ और प्लेटिपस में है, तो वो आप लिख दोगे यहाँ पे मैक्सिमम डिफरेंस में काऊ एंड प्लेटिपस का एग्जाम्पल। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, what do you understand from the figure about evolution of organism show there. ये जो फिगर है उसको देख करके आपको evolution ऑफ ऑर्गेनिजम्स के बारे में क्या पता चलता है और उसका थोड़ा सा एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन भी देना है। तो देखो, from the figure about evolution of organism shown here we can understand that all organisms are from the similar group of similar group that are mammals. इस डायग्राम को देख करके, इस फिगर को देख करके आपको क्या पता चला था कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं वो सारे कहाँ हैं, एक सिमिलर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म से बने हैं और वो क्या था, mammals. All mammals show some similarities and also dissimilarities in their characters. अब क्योंकि सारे के सारे क्या है, मैमल्स हैं, तो मैमल्स से सब क्या करेंगे, बहुत सारे उन लोग का जो कैरेक्टर्स हैं उनमें सिमिलैरिटी होगा और बहुत सारे डिफरेंसेस भी होंगे। This means offsprings of organism differ from one another and from their parents in way that are heritable. यानी कि जो ऑफस्प्रिंग्स बनते हैं वो क्या होते हैं, आपस में भी थोड़े डिफरेंट होते हैं और अपने पेरेंट्स से भी थोड़े डिफरेंट होते हैं, और ये जो डिफरेंसेस है वो सारे हेरिटेबल होते हैं। तो यहाँ तक हो गया आपका सॉल्व पूरे नाइन क्वेश्चन जो इस लेसन में दिए हुए थे। आई होप आपको ये पूरा लेसन समझ में आया होगा, पूरा वीडियो समझ में आया होगा। एंड देखिए जो क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो होता है ना, उसको बनाने में थोड़ा ज़्यादा मेहनत लगता है, तो एक्सप्लेनेटरी वीडियो आप भले ही लाइक नहीं करते हो, लेकिन ये क्वेश्चन आंसर वाला जो वीडियो है इसको प्लीज़ आप लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching.